आपके पीवाईक्यू में गलत हो रहे हैं तो आप उसको जाकर नेट पे या यूट्यूब पे जाके सर्च करिए कि मेरा ये टॉपिक लैक कर रहा है और उसको इंप्रूव करिए।
हाँ जी।
पीवाईक्यू आपको आपकी अपनी जो करंट सिचुएशन है वो बता देगा, वो आपको जिस लेवल पे आप हैं वो एकदम एग्जाम के लेवल का एग्जाम होता है, पीवाईक्यूज होते हैं, तो आपको एग्जाम के लेवल की आपकी तैयारी पूरा करने में पीवाईक्यूज मेरे को लगता है सबसे बेस्ट हेल्प करते हैं।
Hello everyone and welcome to Testbook Super Coaching. सभी का स्वागत है इस टॉपर स्टॉक सेशन के अंदर, जहां पे हम बात करेंगे एक JRF क्वालिफाइड स्टूडेंट के बारे में, उनकी जर्नी के बारे में जानेंगे, किस तरीके से उन्होंने अपने पहले अटेम्प्ट के अंदर JRF क्वालिफाई किया हुआ है। तो welcome Pradeep, कैसा फील हो रहा है JRF क्वालिफाई करने के बाद?
Thank you sir. अभी तो अच्छा फील हो रहा है। हाँ
अपने बारे में थोड़ा बताइए, कहाँ से आपने ग्रेजुएशन की, पोस्ट ग्रेजुएशन की, एंड जो JRF की आपकी जर्नी रही है थोड़ा उसके बारे में समझाइए हमारे जो एस्पिरेंट्स देख रहे हैं इसको।
सर, सर मेरा एक्चुअली ग्रेजुएशन तो हुआ है डीयू से और History में नहीं हुआ मेरा ग्रेजुएशन, मेरी ग्रेजुएशन केमिस्ट्री में हुआ है। तो उसके बाद एक साल का गैप रहा, फिर जेएनयू के एंट्रेंस की तैयारी की, वहाँ जेएनयू में एडमिशन हुआ। उसके बाद जब जेएनयू खत्म हो गया, जून वाला जो अटैम्प्ट था उसी के लिए JRF के लिए तैयारी कर रहे थे, लेकिन वो कैंसिल हो गया। थोड़ा और टाइम मिल गया JRF की तैयारी के लिए, तो उससे फ़ायदा ही हुआ है और रिजल्ट है कि JRF हो गया है।
JRF हो गया। ये इंटरेस्टिंग है कि आपने केमिस्ट्री पढ़ा पहले और फिर उसके बाद History में चेंज किया, तो पहले मुझे उसी के बारे में बताइए।
जी सर। एक्चुअली सर मेरा प्लान यही था कि ट्वेल्थ के बाद मैं ह्यूमैनिटीज़ में आ जाऊँगा, लेकिन कुछ कंडीशन ऐसी थी कि मैं नहीं आ पाया उस टाइम।
हम्म।
फिर जब फाइनल ईयर में था मैं, तो उस टाइम मैं सीडीएस और बाकी यूपीएससी रिलेटेड एग्जाम्स की तैयारी करता रहता था और उसी टाइम मेरा History में काफ़ी इंटरेस्ट आ गया। तो फिर जब टाइम लगा तो गैप आ गया उस चीज़ में स्विच करने में, और उस गैप में मैंने यूज़ किया कि मैं History पढ़ूँ। और जब उसी टाइम फर्स्ट टाइम सीयूटी आया था तो उससे हम सीयूटी की तैयारी की और उस टाइम लकीली जेएनयू में हो गया।
ओके, तो History में इंटरेस्ट अभी आपका फुल प्रॉपर इंटरेस्ट है, अब तो JRF भी क्वालिफाई हो गए तो ऑब्वियसली इंटरेस्ट तो है ही।
हाँ वही, हाँ हाँ जी सर।
तो थोड़ा अपनी जर्नी के बारे में मुझे बताइए कि History का जो JRF जो आपने निकाला पहले अटेम्प्ट के अंदर, जो कि अगेन बहुत ही इंटरेस्टिंग है कि आपने केमिस्ट्री केमिस्ट्री से History चेंज किया और उसके बाद ही पहले अटेम्प्ट में JRF निकाल दिया, तो उसके बारे में मुझे थोड़ा बताइए।
सर ऐसा है कि History मतलब मेरे को इंटरेस्ट है तो मैं और ज़्यादा अच्छे से पढ़ता हूँ उसको, मैं टॉपिक्स को थोड़ा रिलेट कर पाता हूँ कि क्योंकि इंटरेस्ट की वजह से कि मेरा जो इंटरेस्ट का टॉपिक है वो मिडिवल है, और देखता है कि JRF में या जो नेट का एग्जाम होता है उसमें मिडिवल हैवी बहुत क्वेश्चंस आते हैं, तो वो मेरी काफ़ी हेल्प किया मिडिवल में इंटरेस्ट होने की वजह से। और दूसरा मेरा जो साइंस बैकग्राउंड है वो मेरी हेल्प किया पार्ट वन में, पेपर वन में, पेपर वन में तो मेरा पेपर वन का काफ़ी अच्छा स्कोर है।
पेपर वन में।
और हमें देखते हैं कि नेट के स्कोर में जो History एग्जाम होता है वो काफ़ी अनप्रिडिक्टेबल होता है, हम गेस नहीं कर सकते कि कैसा एग्जाम आएगा, किस लेवल का एग्जाम आएगा। आप लकीली हैं कि आप जो आप पढ़ के आए वो आ गया, लेकिन आपके हाथ में पार्ट वन पूरा रहता है, आप उसमें मैक्सिमम स्कोर करिए और आप जितना हो सके पार्ट बी में स्कोर करिए तो आपका मेरे को लगता है JRF निकल जाएगा।
पेपर वन के बारे में मुझे बताइए थोड़ा कि पेपर वन में जो टेन यूनिट्स होती हैं जो आपने कभी नहीं पढ़े होते, एकदम से अब्रप्टली आपके सामने आए थे, teaching aptitude, research aptitude, communication, तो उसकी आपने preparation कैसे की थी?
जी सर, जी सर। एक्चुअली मैंने पीवाईक्यूज पे ही फोकस किया है, क्योंकि पीवाईक्यू पार्ट वन के लिए बेस्ट इन्फॉर्मेशन देते हैं कि आपको क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना। आप एकदम एग्जाम ओरिएंटेड पढ़िए और पीवाईक्यूज आपको जैसा इसमें मेरी टेक्स्ट बुक ने काफ़ी हेल्प की, क्योंकि टेक्स्ट बुक पे पेपर वन के एकदम स्ट्रक्चर्ड पी वाई क्यूज़ हैं, टॉपिक वाइज भी हैं, सब्जेक्ट वाइज भी हैं और कंप्लीट मॉक्स भी हैं। तो मैं अपनी जर्नी के दौरान, अपनी preparation के दौरान कोशिश करता था कि जितना हो सके पार्ट भी पढ़ूँ, उसके बाद जो टाइम बचता है उसमें पार्ट ए को एकदम अच्छे से कवर कर लूँ ताकि वहाँ मेरे मार्क्स ना कटे। तो मेरा काफ़ी अच्छा स्कोर आया पार्ट वन में और इसमें मतलब मेरे को लगता है कि पी वाई क्यू आपको बेस्ट सॉल्यूशन है आपको पार्ट ए की तैयारी करने के लिए।
आपने कितने साल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन किए थे?
मैंने 2018 से लेकर 2022 तक के सारे पी वाई क्यू किए थे थरली।
ओके, तो ओके तो ऑलमोस्ट ये सौ से ज़्यादा हो जाएंगे।
हाँ, सो रिवाइज भी किया था।
तो आपने उनको रिवाइज भी किया था प्रॉपरली? तो आप एस्पिरेंट्स को सलाह देना चाहोगे कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मतलब ऐसे नहीं कि आप एक ही बार कर रहे हो, उसको आपको रिवाइज भी करना है।
रिवाइज भी करना है और आपको जो टॉपिक आपको नहीं आ रहा, आपके पी वाई क्यू में गलत हो रहे हैं, तो आप उसको जाके नेट पे या यूट्यूब पे जाके सर्च करिए कि मेरा ये टॉपिक लैक कर रहा है और उसको इंप्रूव करिए।
हाँ जी।
पी वाई क्यू आपको आपकी अपनी जो करंट सिचुएशन है वो बता देगा। वो आपको जिस लेवल पे आप हैं वो एकदम एग्जाम के लेवल का एग्जाम होता है, पी वाई क्यूज होते हैं, तो आपको एग्जाम के लेवल की आपकी तैयारी पूरा करने में पी वाई क्यूज मेरे को लगता है सबसे बेस्ट हेल्प करते हैं।
पेपर वन में सबसे मुश्किल एरिया कौन सा लगता था आपको?
पेपर में एक्चुअली टीचिंग एप्टीट्यूड मेरे को ठीक थोड़ा मुश्किल इसलिए लगता है कि टीचिंग एप्टीट्यूड में फैक्चुअल क्वेश्चन ज़्यादा होते हैं कि किस किसने क्या थ्योरी दी है, कौन सा टीचिंग मॉडल किसने प्रपोज किया है, तो वो मेरे को लगता है कि थोड़ा मगअप करना पड़ेगा आपको। लेकिन उसके अलावा जो सारे टॉपिक्स आप अपनी रीजनिंग बेस कर सकते हैं, आप अपने इंटेलेक्ट पे कर सकते हैं, थोड़ा आपको खुद पढ़ के थोड़ा रिसर्च करके आप पेपर वन मैनेज कर सकते हैं।
ओके ओके और ऑब्वियसली आपने टेस्ट सीरीज जो की थी टेक्स्ट बुक पे, वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मॉक वगैरह, वो आपको हेल्प किया।
हाँ बिल्कुल।
आ, उस वो कैसे हेल्प किया? आप उसके शॉर्ट नोट्स बनाते थे जब कोई सॉल्यूशन वगैरह आता था?
एक्चुअली ऐसा रहता है कि जब पी वाई क्यूज आप सोल्व कर लें आपने, फिर जब उसके आप सोल्यूशन पे आते हैं, एनालिसिस पे आते हैं, तो आपको टेक्स्ट बुक में आप नीचे डिस्क्रिप्शन मिलता है। हर क्वेश्चन पे आपको डिस्क्रिप्शन मिलेगा और जो उस क्वेश्चन से रिलेटेड जो करेक्ट आंसर होगा उसका तो डिस्क्रिप्शन मिलेगा, जो बाकी ऑप्शन है उससे रिलेटेड उसका भी डिस्क्रिप्शन मिलता है। तो आपको वहाँ पे आप एक क्वेश्चन नहीं कर रहे, आप चार क्वेश्चन कर रहे हैं वहाँ पे, तो आपका एक क्वेश्चन आपका चार टाइम्स हो गया।
हम्म।
तो आप सोच लीजिए कि आपने एक मंथ में आपने हंड्रेड क्वेश्चन किए, तो पर क्वेश्चन आपको फोर क्वेश्चन और मिल जा रहे हैं, तो आपको चार सौ क्वेश्चन हो गए, तो आपको उसी से पता लग जाएगा आप कितनी तैयारी अच्छी कर पा रहे हैं।
<coughs> बिल्कुल बिल्कुल।
और डिस्क्रिप्शन पढ़िए, और डिस्क्रिप्शन में आपको अगर कुछ रह जा रहा है, आपको लग रहा है कि ये मेरा लैक है, तो आप उसको लिख लीजिए, उसको बार बार रिवाइज कीजिए।
हम्म तो आप नेक्स्ट सवाल मेरा ये है कि आप शॉर्ट नोट्स बनाते थे?
हाँ, मैं शॉर्ट नोट्स बनाता था। शॉर्ट नोट्स मैं उन टॉपिक्स के बनाता था जो मेरे को बार बार करने पे मेरे गलत हो जा रहे हैं। जैसे मैंने दो बार कोई दो हज़ार मान लो 2018 का मैंने पीवाईक्यू दिया और मैंने दो बार किया और मेरा सेम क्वेश्चन दोनों बार गलत हो गया, तो मैं उस क्वेश्चन का नोट डाउन कर लेता था और कोशिश करता था कि जब भी मैं नेक्स्ट टाइम उसका पीवाईक्यू दूँ तो मेरा वो गलत ना हो।
हम्म। तो अगर शॉर्ट नोट्स जो आप बनाते हो केवल आप क्वेश्चंस के बना रहे थे, जो थ्योरी वाला पार्ट है उसके शॉर्ट नोट्स?
क्वेश्चंस के बनाता नहीं, मैंने थ्योरीज के कभी नहीं बनाए शॉर्ट नोट्स। ये मेरी स्ट्रेटेजी थी कि थ्योरीज मेरे को लगता है कि थ्योरीज आप लिख लेंगे ना तो आपको फिर उसी में थ्योरी में खोए रह जाएंगे, आप नई जगह नहीं जाएंगे।
हम्म हम्म
क्वेश्चन से आपको एक रेंज मिल जाती है कि आपको किस किस टॉपिक को कवर करना है। और ये हो सकता है कि आप जब क्वेश्चंस का शॉर्ट नोट बनाए तो वो आप टॉपिक वाइज बना लें कि ये इस टॉपिक का पीवाईक्यू है, ये इस टॉपिक का पीवाईक्यू है, तो वहाँ पर आपको रेंज मिल जाएगी कि इस टॉपिक से कितनी रेंज तक के क्वेश्चन आ रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। तो जैसा कि आप देख सकते हैं Pradeep ने पूरे शॉर्ट नोट्स बनाए हुए थे, लेकिन जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के शॉर्ट नोट्स बनाए हुए थे, जो मॉक टेस्ट और टेक्स्ट बुक सुपर कोचिंग के ऊपर कर रहे थे, उसके नोट शॉर्ट नोट्स उन्होंने बनाए, तो उसको मल्टीपल टाइम्स वो रिवाइज भी करते थे। तो जरूरी नहीं है कि आप थ्योरी का पूरा शॉर्ट नोट्स बनाओ, आप शॉर्ट नोट्स क्वेश्चंस का भी बना सकते हो, वो आपको एक अलग वे में हेल्प करेगा, आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे। जैसा उन्होंने बताया कि चार ऑप्शन है आपके पास, तो चार ऑप्शंस में से आप आप चार चीजें पढ़ रहे हो, ऐसा नहीं कि एक क्वेश्चन पढ़ रहे हो आप, चार चीजें क्वेश्चन के अंदर पढ़ रहे हो, उसके शॉर्ट नोट्स बनाओ आप, उसको लिखो और उसको अच्छे से आपको रिवाइज करना है। अ, तो प्रदीप, अब हम हिस्ट्री की तरफ चलते हैं। तो हिस्ट्री को लेके आपकी क्या स्ट्रैटेजी थी, क्योंकि हिस्ट्री इतना लेंदी सब्जेक्ट है, स्टूडेंट्स बोर भी आते हैं कि सर एंशिएंट पढ़े, मिडिवल पढ़े, मॉडर्न पढ़े, तो एक जो मोनोटोनी जो हो जाती है उसको ब्रेक भी करना जरूरी होता है कि बोरिंग लगता है स्टूडेंट्स को। मेरे को बोरिंग नहीं लगता। <laughs> मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि आपको कैसा लगता है हिस्ट्री सब्जेक्ट?
मेरे को हिस्ट्री बोरिंग नहीं लगता, इसीलिए मेरे को लगता है कि मैं पढ़ भी पा रहा हूँ हिस्ट्री। एक्चुअली मैं हिस्ट्री को ज़्यादा उसमें नहीं देखता कि बहुत लेंदी टॉपिक है या बहुत बहुत बड़ा सिलेबस है। मैं सिर्फ बेसिक्स बुक्स उठाता हूँ, जैसे बेसिक उपेंद्र सिंह हो गई, सतीश चंद्रा हो गई, स्पेक्ट्रम हो गई।
हम्म, हम्म, हम्म,
आप इन बेसिक बुक्स को कवर करिए और इतना कवर करिए कि आपको इतना याद रहे कि कौन सी टॉपिक आप, हो सकता है आपको प्रिसाइज नॉलेज ना हो, लेकिन आपको टॉपिक या फिर जो आपको जो इन्फॉर्मेशन है वो पता होगी ये किस पेज पे है।
हम्म,
कि मेरे को अगर मान लो वैदिक चीज़ से, से कोई चीज़ मैंने उपेंद्र सिंह से पढ़ी है तो मेरे को वो पेज याद है कि मैंने ये वाली चीज़ वैदिक पीरियड से कहाँ से पढ़ी है।
हम्म, हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
और उसी के साथ आप इतना बड़ा यूपीएससी का टाइम पीरियड रहा है, यूजीसी का टाइम पीरियड रहा है कि बहुत सारे नंबर ऑफ ईयर्स में पेपर्स हुए हैं, पीवाईक्यू, पीवाईक्यूज हैं, आप उनको रिवाइज करिए, आपने अपने बेसिक्स कवर कर ली, उसके बाद आपको मेरे को लगता है पीवाईक्यू के अलावा कुछ कहीं जाने की जरूरत नहीं है।
प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आए हुए हैं, हाँ। हम्म,
उपेंद्र सिंह, सतीश चंद्रा और स्पेक्ट्रम पढ़िए। उसके अलावा भी कोई आप बुक फॉलो कर सकते हैं, जैसे मिडिवल के लिए के पी जायसवाल है, उसमें और आपको रेंज मिल जाएगी।
हम्म, हम्म,
उपेंद्र सिंह के अलावा मेरे को लगता है एंशिएंट में कहीं जाने की जरूरत नहीं है, मॉडर्न में स्पेक्ट्रम के अलावा कहीं जाने की जरूरत नहीं है।
हम्म।
आपको मिडिवल में हो सकता है कि थोड़ा ज़्यादा एक्सप्लोर करने की जरूरत पड़े, सतीश चंद्र वॉल्यूम 1 2 दोनों पढ़ सकते हैं।
सतीश चंद्रा वॉल्यूम 1 वॉल्यूम 2।
उसके अलावा भी आप कोई और रेफरेंस बुक यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बेसिक्स यही है कि आप पहले अपना बेसिक्स क्लियर करिए, फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग हो और फिर P Y Qs
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, फाउंडेशन स्ट्रांग हो एंड प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। हाँ, यही हमेशा स्ट्रैटेजी स्टूडेंट्स को फॉलो करने के लिए बोलता हूँ कि अगर आपका फाउंडेशन स्ट्रांग है, अगर आपने किसी भी तरीके से अपनी मजबूत नींव रखी हुई है, चाहे वो किताबों के थ्रू आपने रखी हुई हो, और उसके साथ अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी करते हो, I think that's more than enough.
more more
तो आपका पेपर 2 में क्या स्कोर रहा?
पेपर टू में मेरे जो प्रोविजनल आंसर किए थे उसमें 68 ठीक थे, बाकी शायद पेपर वन में मेरे 39 ठीक थे,
68 क्वेश्चन ठीक थे। और पेपर 1 में कितने ठीक थे? ओके, तो पेपर 1 में आपका ज़्यादा हाई स्कोर था और पेपर 2 में डिसेंट स्कोर था, क्योंकि 65 से 70 के जो रेंज होता है डिसेंट होता है।
डिसेंट स्कोर था, डिसेंट स्कोर है।
ओके, तो आप इनको मैनेज कैसे करते हैं दिन में? अगर पेपर 1 पेपर 2 आपको पढ़ना है तो दिन में कैसे मैनेज कर रहे हो?
एक्चुअली मैं एक पीरियड लेके चलता था कि मेरे को थ्री आवर्स थ्री आवर्स या फिर उसके बाद फिर जो मेरे को अगर मेरी एनर्जी बची है तो मैं वो पढ़ सकूँ। तो मेरा पहले थ्री आवर्स पे फोकस रहता था कि मैं पार्ट वन कवर कर लूँ, तो कि क्योंकि उसमें आपको एनर्जी ज़्यादा नहीं लगनी, बस आपको पी वाई क्यू सोल्व करने और जो एक दो टॉपिक हैं वो कवर कर लें, उसके बाद आप पूरा फोकस पार्ट बी पे कर सकते हैं। तो पहले आप पार्ट वन खत्म कर लीजिए, और फिर ये भी रहता है लोग कि जो अपना सब्जेक्ट है वो ज़्यादा अच्छा लगता है, तो लोग मान लो आपने स्टार्टिंग में अपनी एनर्जी खर्च कर दी, उसके बाद आप पार्ट वन पढ़ने का मन नहीं करता, तो पहले आप पार्ट वन कर लीजिए जब आपकी एनर्जी है, जब आप में थोड़ा सा बूस्टअप है कि मैं कुछ करना है मेरे को, उसके बाद आप अपने सब्जेक्ट पे चले जाइए।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो मेरे को यही लगता है, मेरा स्ट्रेटेजी यही था कि मैं अपने आप को पुशअप करने के लिए पहले पार्ट कर देता था, उसके बाद फिर मेरे को लगता है कि हिस्ट्री मेरे लिए पढ़ना ईजी है, वो मेरा सब्जेक्ट है, तो मैं उस पर फोकस करता था ज़्यादा।
हम्म। हाँ, बेसिकली जब सुबह एनर्जी ज़्यादा होती है तो वहाँ पे आप पेपर 1 पढ़ो, क्योंकि आपने वो नहीं पढ़ा है और उसके अंदर आपको एनर्जी चाहिए, और हिस्ट्री आप फेमिलियर हो उससे और आपको मज़ा भी आता है वो पढ़ने में, तो आप आराम से उसको दिन के एंड वाले पार्ट में पढ़ सकते हो जहाँ पे एनर्जी आपकी डाउन हो रही है।
हाँ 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 चाहिए एनर्जी मज़ा डाउन
तो अच्छी स्ट्रैटेजी है। और कभी आपको ऐसा लगता था कि चलो मैं छह दिन पढ़ रहा हूँ या सात दिन पढ़ रहा हूँ तो मुझे ब्रेक लेने की जरूरत है?
एक्चुअली ऐसा रहता है कि मैं जब कोई एग्ज़ाम सामने आ जाता है तो उस टाइम मैं ब्रेक नहीं लेता। अगर मेरे सामने कोई एग्ज़ाम नहीं है, मेरे को लंबा टाइम मिला हुआ है कि तीन से पाँच महीने हैं, तो हो सकता है गैप आ जाए। लेकिन ऐसा है कि मेरे को कोई एग्ज़ाम दिख जाता है तो फिर मेरे को रेगुलरिटी चाहिए होती है कि आप एक टाइम लेवल बनाइए, दिन में आप चाहे चार घंटे छः घंटे जितना भी बनाना है, डेली जब तक एग्ज़ाम ना हो वो अपना टाइम पीरियड कंप्लीट करिए, एक दिन भी ना छोड़िए। हो सकता है आपने आठ घंटे का बनाया हो, छः घंटे का बनाया हो, चार घंटे का बनाया हो, वो आपके ऊपर डिपेंड है। लेकिन जो आपने फॉलो किया है, जो आपको फॉलो करना है, वो उस पर एकदम एंड तक बने रहिए, लास्ट तक।
हम्म।
इसको बीच में ना छोड़िए कि आज आठ घंटे पढ़ लेता हूँ, आज दो घंटे पढ़ लेता हूँ, फिर अगले दिन फिर बारह घंटे पढ़ लूँगा।
हम्म।
रेगुलरिटी रखिए, कंटिन्यूटी रखिए।
आपने अपने आप को मोटिवेट कैसे किया? दिसंबर में लास्ट एग्जाम हुआ था और दिसंबर के बाद फिर जून में एग्जाम हुआ, वो कैंसिल हो गया और फिर अगस्त में री एग्जाम हुआ, रिजल्ट आने में इतना डिले हो गया। तो ये एनटीए के ऊपर आपकी स्टेटमेंट क्या होगी, प्लस आपने अपने आप को मोटिवेट कैसे रखा?
एक्चुअली मेरा जब जून वाला एग्जाम था वो थोड़ा इतना अच्छा नहीं हुआ था, क्योंकि फाइनल ईयर सेमेस्टर ईयर में था, सेमेस्टर एग्जाम थे, उतना मौका मिल गया।
मौका मिल गया फिर।
एक्चुअली मेरे लिए तो अच्छा ही रहा वो कि, कि डिले हो गया, क्योंकि मेरा स्कोर जून वाले में इतना अच्छा नहीं था। हो सकता है मैं नेट क्वालिफाई कर जाता, JRF ना करता, लेकिन मेरे लिए तो अच्छा ही रहा।
हम्म।
लेकिन हाँ, जिन स्टूडेंट की तैयारी थी, एग्जाम दिया था, उनके लिए तो गलत अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट था, लेकिन क्या कर सकते हैं।
अब बहुत ही अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट था। हम्म। तो उसने आपने मौके को यूटिलाइज किया, तो आपने इमीडिएटली पढ़ना शुरू कर दिया था?
मैं मौके को यूटिलाइज किया मैंने उसी टाइम जब जून एग्जाम का क्या बोलते हैं कैंसिलेशन का नोटिस आया, तो उसी टाइम मेरे को लग गया कि अभी मेरे पास बेस्ट चांस है, अगर अब इसको मिक्स कर दिया तो फिर आगे टाइम नहीं मिलेगा।
हम्म। हम्म।
तो जैसे अपॉर्चुनिटी मिली उसको ग्रैब कर लिया।
ओके, तो अब भैया अभी मुझे पीएचडी के बारे में थोड़ा समझाइए कि आपने JRF क्वालिफाई कर लिया तो पीएचडी कहाँ का सोच रहे हैं आप?
जी सर। अभी तो जहाँ से मतलब मास्टर्स किया है, हाई चांसेस जी वहीं से करें, करने की कोशिश करेंगे।
जेएनयू से।
लेकिन अब वो तो पीएचडी में कहाँ एडमिशन होता है, कहाँ इंटरव्यू अच्छा जाता है, किस टीचर प्रोफेसर को मैं पसंद आ जाता हूँ, मेरा टॉपिक पसंद आ जाता है, या फिर मेरा जो एरिया ऑफ इंटरेस्ट हो किस प्रोफेसर से सिमिलर हो, उस पर काफ़ी चीज़ें
तो रिसर्च प्रपोजल प्रिपेयर कुछ किया है अभी तक?
हाँ, ऑलमोस्ट एक्चुअली जो जेएनयू में जो फाइनल सेमेस्टर होता है उसमें एक type of semi research proposal पे काम करवाते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
वहाँ पे एक सेमिनार पेपर होता है, उसमें आपको दो दो सेमिनार कोर्सेज होते हैं, आपको दो अलग अलग टॉपिक पे काम करना होता है। वो ऑलमोस्ट ये होता है कि आप सिनॉप्सिस बना अपना बना रहे हो वो, और लगभग स्टूडेंट वही करते हैं जहाँ उनका इंटरेस्ट होता है।
रिसर्च प्रपोजल अपना बना रहे हो आप? हम्म।
वो डिज़ाइन ही ऐसे होता है कि आप बिना इंटरेस्ट के कर ही नहीं सकते। आप उसमें आपको खुद जाकर रिसर्च करना पड़ेगा, आपको हिस्टोरियोग्राफी लिखनी पड़ेगी, आपको प्राइमरी सोर्स पे काम करना पड़ेगा, आपको सेकेंडरी सोर्स का रिव्यू देना पड़ेगा कि हिस्टोरियोग्राफी क्या क्या हुई है इस टॉपिक से रिलेटेड, आपको गैप्स ढूंढने पड़ेंगे।
हम्म।
और ऐसा भी रहता है कि मतलब हो सकता है आप गैप्स ढूंढ लें लेकिन आपका काम अच्छा ना हो, लेकिन उस टाइम आपकी एफर्ट्स दिख जाते हैं कि आप इस टॉपिक से रिलेटेड कितना काम कर पाएंगे। और दूसरा ये भी है कि आप किसी भी टॉपिक में ऐसे नहीं जा सकते कि इसमें काम नहीं हुआ तो मैं कर लूँगा, वहाँ पे आपको अपना इंटरेस्ट भी देखना पड़ेगा कि आप कहाँ काम कर सकते हैं।
हम्म।
तो मेरा इंटरेस्ट जिसमें था, मैंने सेमिनार पेपर वहीं लिया और हो सकता है कि आगे पीएचडी भी वहीं से करें।
ओके, तो आपका इंटरेस्ट एरिया मिडीवल है इस टाइम, तो मिडीवल में आप कहाँ पे देख रहे हो?
मिडिवल एक्चुअली मैं हरियाणा रीजन से आता हूँ तो हरियाणा रीजन के पास रहा है भरतपुर किंगडम, और हरियाणा में काफ़ी खाप पंचायत भी इन्वॉल्व रही है पॉलिटिक्स में भी, हिस्टोरिकली इन्वॉल्व।
हाँ। हाँ। तो वो मिडीवल टाइम पीरियड पे आप देखने की कोशिश कर रहे हो कि
एक्चुअली मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जो खाप पंचायत का रोल था जाट किंगडम बनने में, वहाँ पे सबने जाट किंगडम की बात की, रेबेल जो जाट रेबेलियन हुआ था औरंगजेब के टाइम, उसकी सूरा सूरजमल, चूड़ामन, इन पर सब पे लिखा है, लेकिन कहीं ये एक गैप है कि खाप पंचायत का रोल उस रेबेल में क्या था, कैसे उन्होंने हेल्प की जाट किंगडम हेल्प बढ़ने में, और जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर है जाट्स का, एक्चुअली वो खाप पंचायत ही है पॉलिटिकल स्ट्रक्चर, वो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर कैसे उनको एडमिनिस्ट्रेशन में भी काम आया जब जाट किंगडम बन गया, क्योंकि रेबेल तो हर कम्युनिटी ने किया था उस टाइम।
ओके हम्म। औरंगजेब के टाइम पीरियड पे। हम्म। हम्म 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 हम्म
उस टाइम रेबल में राजपूत भी थे, वहाँ पे मेवात में जो मेव कम्युनिटी थी वो भी रेबल में थी, और काफ़ी सारी अदर कम्युनिटीज़ भी रेबल में थी, लेकिन किंगडम सिर्फ जाट ही किंगडम आया।
हम्म हम्म।
तो कुछ ना कुछ ऐसा उनकी पॉलिटी भी आप उनके सोसाइटी में ऐसा होगा जो उनको वो हेल्प किया, जो पुश किया, जो उनको प्लेटफॉर्म एक रेबल के नाम पर मिल गया, लेकिन जो उस पहले से जो उनके पास पॉलिटिकल स्ट्रक्चर था उसका यूज करते हुए कैसे उसने उस रेबेलियस नेचर को किंगडम में
तो वो वाला एरिया आप पढ़ने की कोशिश कर रहे हो।
हाँ पढ़ने की कोशिश करें।
चलो बहुत बढ़िया, तो बेस्ट विशेस उसके लिए।
Thank you sir.
तो लास्ट uh, मेरी आपसे क्वेश्चन यही है कि आप जो स्टूडेंट्स हैं उनको क्या एडवाइस देना चाहोगे जो नेक्स्ट अटेम्प्ट की preparation कर रहे हैं?
मेरी एडवाइस यही रहेगी कि अपने बेसिक्स क्लियर करिए, और हो सकता है कि जितना आप पार्ट History के लिए स्पेसिफिकली बोल रहा हूँ कि पार्ट बी में आप हो सकता है कि आप लकी ना हो, आपके पढ़ा हुआ सब मटेरियल ना आए क्योंकि सब्जेक्ट बहुत लेंदी है, तो हो सकता है कि आप लैक कर जाएं पार्ट बी में, लेकिन पार्ट ए इतना कवर करिए कि वो जो आपका तीन से चार क्वेश्चन का जो लैक होगा वो पार्ट वन कवर कर जाए।
चलिए बहुत बढ़िया।
Thank you sir,
सो आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा प्रदीप। आई होप स्टूडेंट्स आपसे इंस्पायर भी होंगे क्योंकि आपने पीएचडी के ऊपर भी काम कर लिया और jrf आपको क्वालिफाई हो गया। तो thank you very much for connecting with us.
thank you sir.